आपने अभी तक टीम्टी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकॉन की बटल को दबाना न भूले ताकि आपको हर खबर की अपडेट मिलती रहे नमस्कार टीम्टी न्यूज में आपका स्वाधत है और मैं हूँ आपके साथ आमना खान खरगोन चले के बांगरदा में सोमवार को गाव के समस्त शास्किये एवं नीजी शिक्षन संस्थाओं में मिजुन्स रुबैला टीका करन अभ्यान चलाया गया जिसमें सभी संस्थाओं में दर्ज बच्चों को स्वास्त विभाग की ठीम द्वारा टीके लगाए गए विकासखंड चिकत्स अधिकारी विक्रम सिंग चोहान प्रात्मिक स्वास्त केंद्र बांगरदा के स्वास्त अधिकारी टॉक्टर राजेंद मिम्रोड द्वारा सबी कैंद्रों पर टीका करण अभ्यान का संस्था में निरिक्षन कर टीका करण उप्रांत बच्चों के स्वास्त का रेलिक्षन किया गया विकासखंद पस्त अधिकारी विक्रम चोहान ने बताया कि μिजल्स रोबेला ठीका करण है तू विकासखंद बढ़वा को 9 सेक्टरों में विभाजित किया गया है जिसमें 3 सेक्टरों में ठीका करण कारेपूर कर लिआ गया है एवं चोथे सेक्टर बांगर्दा में कारे प्रगती पर हैं अगले चरण में आंगनवाडी स्तर पर बिजल सुरुबैलाची का करण अभ्यान चलाया जाएगा बड़वा विकास खंट को हम लोगोंने टोटल नौ सेक्टर में माटा है नौ सेक्टर में हम लोग अभी तीन सेक्टर में काम कंप्लीट कर चुके हैं स्कूलों में और आज यह चौथा सेक्टर है बांगर्दा आज यहां पर 40 स्कूलों में हम लोगोंने टीम मेजी हुई है और जिसमें प्राइवाट स्कूल को लिया गया है आज अपने बांगर्दा सेक्टर के तिन सब सेंटर महमाडा बांगर्दा और भानवर्ण के कवर किये गए इसमें करीब 14 स्कूल में से 36 सब बच्चों को लगा जाना है जानकारी है कितने को लग चुके हैं और कितने अप्सेंट रहे हैं आज वह साम तक आपको आंकड़क में जाएगा झाल